हेलो बच्चों, Nav Bharti परिवार में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class 11th का विषय political science यानी कि राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार की इकाई एक का अध्याय तीन, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान का अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंध। बच्चों, आपका जो अध्याय है इसके कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और जो कुछ टॉपिक्स बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा अध्याय। हम देखेंगे बच्चों राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान। राजनीति विज्ञान और समाजशास्त्र के संबंध, उनके बीच में क्या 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 अंतर है, क्या क्या परस पारस्परिकताएं हैं, वो हम पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ रहे हैं आगे राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान। मनोविज्ञान व्यक्ति के मन की क्रियाएं होती है, यानी कि उसके मन में क्या चल रहा होता है, उसके मन की एक्टिविटीज जो होती है तथा उसके बाह्य व्यवहार का अध्ययन है। यानी कि मनोविज्ञान क्या है, व्यक्ति के मन की क्रियाएं, यानी कि उसके मन, मन के अंदर जो क्रियाएं चलती रहती है वो, तथा उसके बाहर और उसके मन की क्रियाओं जो अंदर चल रही होती है और उसके बाहर का जो व्यवहार है उसका अध्ययन, ये क्या कहलाता है, मनोविज्ञान कहलाता है। मनो और मानवीय व्यवहार और प्रकृति को समझे बिना राजनीति विज्ञान का अध्ययन ठीक प्रकार से काम ठीक प्रकार से नहीं किया जा सकता। यानी कि अगर मानवीय व्यवहार और प्रकृति को छोड़ दिया जाए तो राजनीति विज्ञान का अध्ययन ठीक प्रकार से नहीं किया जा सकता है या उसके अध्ययन पूरा नहीं होगा इनके बिना। राजनीति विज्ञान, राजनीति में मनोवैज्ञानिक तथ्यों की उपयोगिता को स्वीकार करते हुए वर्तमान राजनीति शास्त्री मनोवैज्ञानिक अध्ययन पद्धति के प्रयोग पर जोर देने लगे हैं। राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान में पर्याप्त भेद भी है, यानी कि इनमें ये बहुत आवश्यक भी है, लेकिन क्या है इनमें बहुत सारी इसमें एक तरीके की समानताएं भी हैं और क्या है और इसमें भेद भी, यानी बहुत सारे इसमें अंतर भी है। मनोविज्ञान एक यथार्थवादी विज्ञान है। मनोविज्ञान क्या है? मनोविज्ञान क्या है? एक यथार्थवादी विज्ञान है। राजनीति विज्ञान यथार्थवादी होने के साथ साथ आदर्शवादी भी है। राजनीति विज्ञान एक अति प्राचीन विज्ञान है और मनोविज्ञान एक नवीन शास्त्र है। राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान की पारस्परिकता, यानी इनमें क्या क्या समानताएं हैं वो हम देखेंगे और ये एक दूसरे के किस प्रकार पूरक है वो हम देखेंगे। राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान परस्पर अनुपूरक व सहयोगी है। इन दोनों की पारस्परिकता को निम्ना निम्नानुसार समझा जा सकता है। तो पहला है मनोविज्ञान की राजनीति शास्त्र को देन की मनोविज्ञान ने राजनीति शास्त्र को क्या क्या दिया है।
और क्या क्या इसकी देन है। तो वर्तमान राजनीति शास्त्री यह मानते हैं कि मनोविज्ञान वास्तविक अर्थों में राजनीति शास्त्र को आधार प्रदान करता है। ब्राइस का कथन है, राजनीति शास्त्र की जड़ें मनोविज्ञान में निहित है। यानी कि ब्राइस है जो कह, वो जो ब्राइस है वो कहते हैं कि राजनीति शास्त्र की जड़ें मनोविज्ञान में निहित है। इसका अर्थ है कि राजनीति समस्याओं का अध्ययन सामाजिक मनोविज्ञान के संदर्भ में किया जाना चाहिए। राजनीति में मनोवैज्ञानिक तथ्यों की उपयोगिता को स्वीकारते हुए वर्तमान राजनीति शास्त्री मनोवैज्ञानिक अध्ययन पद्धति के प्रयोग पर जोर देने लगे हैं। यह पद्धति किसी राष्ट्र की हो सकती है। तो बच्चों, हमने देखा कि मनोविज्ञान की राजनीति शास्त्र को क्या क्या देन है। अब हम देखेंगे राजनीति शास्त्र की मनोविज्ञान को क्या देन है। तो राजनीति शास्त्र भी मनोविज्ञान को प्रभावित करता है। राजनीति शास्त्र मनोविज्ञान को राजनीतिक क्रियाकलापों से संबंधित अध्ययन सामग्री प्रदान करता है, जिससे मनोविज्ञान और भी अधिक समृद्ध हो जाता है। तो बच्चों, ये हमने देखा कि इनमें क्या क्या पारस्परिकताएं हैं। अब हम देखेंगे कि इनमें क्या क्या अंतर है। राजनीति विज्ञान और मनोविज्ञान में अंतर, दोनों शास्त्रों के बीच उपरोक्त घनिष्ठ संबंध होने के बावजूद इनमें बहुत सारे अंतर भी है। यानी इसमें बहुत सारे घनिष्ठ संबंध है, यानी कि इनमें समानताएं हैं, पारस्परिकताएं हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे अंतर भी है जो हम देखेंगे। तो पहला अंतर क्या है? अध्ययन क्षेत्र की दृष्टि से, यानी अध्ययन क्षेत्र की दृष्टि से, यानी कि उसके अध्ययन क्षेत्र में भी अध्ययन क्षेत्र भी अलग अलग है, उनके अलग अलग क्षेत्रों से अध्ययन करके ही हमें इनका अलग अलग ज्ञान प्राप्त होता है। जैसे मनोविज्ञान व्यक्ति की समस्त मानसिक क्रियाओं का अध्ययन आर्थिक, धार्मिक, सामाजिक और रा, राजनीतिक दृष्टि से कर सकता है, किंतु राजनीति शास्त्र में मात्र बा बाह्य राजनीतिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। यानी मनोविज्ञान में क्या होता है, व्यक्ति की मतलब सारी क्रियाएं जो होती है मानसिक, आर्थिक, धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक दृष्टि से अध्ययन कर सकता है, लेकिन राजनीति शास्त्र में क्या है, सिर्फ बाह्य राजनीतिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। दूसरा है प्रकृति की दृष्टि से इनमें अंतर है। मनोवैज्ञानिक यथार्थवादी विज्ञान है, जबकि राजनीति विज्ञान यथार्थवादी होने के साथ ही आदर्शवादी भी है। मनोविज्ञान मनुष्य की मनोवृत्ति क्या थी और क्या है का अध्ययन करता है, किंतु यह विचार नहीं करता कि उसे क्या होना चाहिए। किंतु राजनीति शास्त्र क्या करता है, राजनीतिक जीवन के संदर्भ में क्या था, क्या है तथा क्या होना चाहिए का भी अध्ययन करता है। तीसरा है आधारभूत धारणा की दृष्टि से इनमें अंतर है। मनोविज्ञान मनुष्य को मूल रूप में एक ऐसा मानव मानता है जो बुद्धि के स्थान पर भावनाओं के आवेग व संवेग से संचालित होता है। इसके विपरीत राजनीति शास्त्र में क्या होता है, राजनीति शास्त्र में मनुष्य को मूलतः बुद्धि संपन्न, विवेकशील एवं सभ्य प्राणी मानकर चलता है। चौथा है विकास की दृष्टि से इनमें अंतर है। विद्वानों का विचार है कि राजनीति शास्त्र एक अति प्राचीन शास्त्र यानी कि बहुत पुराना शास्त्र है और उसका पर्याप्त विकास भी हो चुका है, यानी कि उसका पूरी तरीके से विकास हो चुका है और वो बहुत पुराना शास्त्र है। किंतु मनोविज्ञान एक नवीन शास्त्र है, यानी कि एक नया शास्त्र है। अब हम देखेंगे राजनीति विज्ञान और दर्शन शास्त्र। दर्शन शास्त्र जीवन और जगत की प्रकृति और उसके मूल मूल संबंधी मानव की खोज से संबंधित शास्त्र है। राजनीति विज्ञान के विज्ञान के अंतर्गत अध्ययन किए जाने वाले राजनीतिक जीवन और राजनीतिक विश्व उस विश्व का ही भाग है जिसकी प्रकृति और जिसके मूल की खोज दर्शन शास्त्र के अध्ययन के विषय है। दोनों विषयों में घनिष्ठ संबंध होते हुए भी कुछ अंतर है जो इस प्रकार है, यानी कि राजनीति विज्ञान और दर्शन शास्त्र में भी बहुत घनिष्ठ संबंध है, ये एक दूसरे के पूरक है, लेकिन इनमें घनिष्ठ संबंध होने के बावजूद इनमें क्या है, बहुत सारे अंतर भी है। जो क्या है, दर्शन शास्त्र संपूर्ण जीव जगत और सृष्टि के नियामक तत्व का अध्ययन करता है, लेकिन राजनीति विज्ञान जो है वो अध्ययन का क्षेत्र मुख्य रूप से मनुष्य का राजनीतिक जीवन और राजनीतिक विश्व है। दूसरा है, दर्शन शास्त्र की मूल प्रकृति सैद्धांतिक और वैचारिक होती है, किंतु राजनीति विज्ञान है जो उसकी प्रकृति है वो कैसी होती है, सैद्धांतिक और वैचारिक ही नहीं बल्कि व्यवहारिक अध्ययन और तथ्यात्मक विश्लेषण भी उसकी प्रकृति का एक प्रमुख अंग है। तीसरा है, राजनीति विज्ञान का संबंध मुख्यतः साकार, मूर्त और प्रत्यक्ष से है, जबकि दर्शन शास्त्र का संबंध मुख्यतः निरा, निराकार, अमूर्त एवं अप्रत्यक्ष से है। अब हम देखते हैं बच्चों कि राजनीति विज्ञान और भूगोल में किस प्रकार संबंध है, किस प्रकार उनमें पारस्परिकताएं हैं और किस प्रकार उनमें अंतर है। तो भूगोल हम भूगोल से वो किस प्रकार संबंधित है वो हम देखेंगे। भूगोल का संबंध भूमि यानी कि जमीन, वायु, हवा, वर्षा, खनिज पदार्थ, कृषि, समुद्र, नदी तथा पहाड़ इत्यादि से होता है। भूगोल उन प्राकृतिक दशाओं का वर्णन करता है जिनका मनुष्य के जीवन पर विशेष प्रभाव पड़ता है। राज्य के निर्माणकारी तत्वों में भूखंड एक महत्वपूर्ण तत्व है और भूगोल के अध्ययन के विषय विषय भी भूखंड अर्थात पृथ्वी, जल तथा वायु होते हैं। भूगोल तथा राजनीति विषय में पारस्परिकता होते हुए भी दोनों में कुछ भेद है, यानी कि कुछ अंतर है जो इस प्रकार है। भूगोल के अंतर्गत विभिन्न देशों की प्राकृतिक दशा, यानी कि अलग-अलग देश है उनकी अलग-अलग प्राकृतिक दशा होती है। कोई प्रकृति से कैसा बना है, कोई कैसा है, तो उनकी अलग-अलग प्राकृतिक दशा होती है। जलवायु भी अलग होती है सभी देशों की तथा वनस्पति आदि का अध्ययन किया जाता है, यानी कि किस प्रकार कौन से देश में किस प्रकार की प्रा-, प्राकृतिक दशा है, वहाँ उसी प्रकार की जलवायु होगी और वहाँ पर उसी प्रकार की वनस्पतियां उगेंगी। तो इनमें इस, ये सबका क्या है, अध्ययन करना है।
इन सब का अध्ययन मतलब इसमें होता है। जबकि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत राज्य सरकार तथा विधि का अध्ययन किया जाता है। और जबकि मतलब भूगोल मतलब प्राकृतिक दशा, जलवायु और वनस्पति का अध्ययन किसमें किया जाता है? भूगोल में किया जाता है कि वो कहाँ पे होती है, किस प्रकार की होती है, क्यों होती है, प्राकृतिक दशा ऐसी है, इसलिए होती है, ये ये वाली चीजें हम भूगोल में पढ़ते हैं, भूगोल में इसका अध्ययन करते हैं। जबकि राजनीति विज्ञान में किसका अध्ययन करते हैं? राज्य का, सरकार का, कि राज्य पे किसका शासन है, विधि का शासन है और किस प्रकार वहाँ की जो जो प्रशासन व्यवस्था है वो वहाँ पर रहने वाले नागरिकों को या व्यक्तियों को किस प्रकार प्रभावित करती है, उनका उस शासन प्रणाली का किस प्रकार वहाँ पर प्रभाव है, उसका अध्ययन करते हैं राजनीति विज्ञान में। भूगोल ठोस तथ्यों से संबंधित विज्ञान है। और भूगोल क्या है? ठोस तथ्यों से संबंधित विज्ञान है, जबकि यानी कि सबूतों पर आधारित होता है, भूगोल ठोस तथ्यों पर होता है आधारित, संबंधित होता है। जबकि राजनीति शास्त्र क्या है? तथ्यों के साथ साथ आदर्श का भी चित्रण करता है, और ये मतलब तथ्यों के साथ साथ क्या करता है? आदर्श का भी चित्रण करता है। अब हम देखेंगे बच्चों राजनीति विज्ञान और गणना शास्त्र में किस प्रकार संबंध है और किस प्रकार इनमें समानताएं हैं और एक दूसरे को किस प्रकार ये प्रभावित करते हैं। तो राजनीति विज्ञान और गणना शास्त्र, गणना शास्त्र का भी राजनीति विज्ञान के साथ निकट संबंध है। राजनीति विज्ञान द्वारा प्राप्त तथ्यों को गणना द्वारा ही अभिव्यक्त किया जाता है, यानी कि राजनीति राजनीति विज्ञान द्वारा जो तथ्य प्राप्त किए जाते हैं उनकी गण, उनको क्या किया जाता है? गणना के द्वारा ही अभिव्यक्त किया जाता है। कानून का निर्माण करने में, नीति का नीति का निर्धारण करने में तथा राज्य शक्ति का प्रयोग करने में गणना शास्त्र का ही क्रियात्मक प्रयोग होता है। सरकार जब कानून बनाती है, जिस नीति का अनुसरण करती है, जो कार्य करती है, उसका क्या परिणाम होता है, इसका आकलन भी गणना शास्त्र की सहायता से ही होता है। तो बच्चों, हमने इस वीडियो में पढ़ा है राज, राजनीति विज्ञान का अन्य सामाजिक विज्ञानों से किस प्रकार संबंध होता है, और अब हमारा ये पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अगले वीडियो में मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.